Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं गाजर का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि gajar ka halwa और गाजर का खीर तो हर कोई बनाते हैं और हर कोई खाते हैं, लेकिन गाजर का sweets आपने इस तरीके से नहीं बनाया होगा। अगर आप गाजर का sweets इस तरीके से बनाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो मैं यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ का गाजर ले ली हूँ और इसे मैं अच्छे से छील लूँगी और इसे वॉश कर लूँगी। और ये गाजर वॉश कर ली हूँ। अब मैं इसे छोटे छोटे पीसेज में कट कर ले रही हूँ। आप चाहें तो इसे साबुत भी आप इसे सीटी लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा कट कर दे रही हूँ ताकि जल्दी हो जाए। वैसे तो इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ये दो से तीन सीटी में अच्छे तरीके से पक जाता है, बट मैं थोड़ा सा छोटा छोटा पीसेज में कट कर दी हूँ। और एक कुकर ले ली हूँ, इस कुकर में ऐड कर दे रही हूँ सारे गाजर को और साथ में थोड़ा सा रख ली हूँ दूध। आप चाहें तो इसे पानी में भी सीटी लगा सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा sweets बना रही हूँ तो दूध में सीटी लगा रही हूँ। और यहाँ पे ये सीटी लग गया है, दो से चार सीटी में लगा ली हूँ, अच्छे से पक गया है ये गाजर। आप देख सकते हैं कि गाजर का थोड़ा कलर भी चेंज हो गया है। तो मैं यहाँ पे एक मिक्सी का जार ले ली हूँ और मिक्सी के जार में रख ली हूँ गाजर दूध के साथ और मैं इसे ग्राइंड कर लूँगी और इसका स्मूथ सा पेस्ट बना के रेडी कर लूँगी। और ये ग्राइंड हो गया है। अब मैं एक बाउल में रख ले रही हूँ और साथ में ही रख लूँगी एक छोटे बाउल से एक बाउल इसमें रख रही हूँ मिल्क पाउडर और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी ऐड करूँगी। आप जितना मीठा खाना पसंद करते हैं आप उतना चीनी ऐड करें इसमें। और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी क्योंकि मिल्क पाउडर का गुठलियाँ बन जाता है, तो मैं इसे अच्छे से मिक्स कर ली हूँ और इसकी गुठली नहीं बनी है। और यहाँ पे मैं फोर कटोरी ले ली हूँ और हर कटोरी में थोड़ा थोड़ा मैं घी लगा ले रही हूँ ताकि जो sweets है वो इसके अंदर चिपका ना रहे। और अगर आपको sweets का कोई और शेप देना है तो उसी शेप का आप बर्तन ले लें या फिर sweets बनने के बाद आप कटर से कट कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे कटोरी ले ली हूँ और इसमें गाजर का पेस्ट मैं ऐड कर दे रही हूँ। और ये मैं सारे कटोरी को भरी नहीं हूँ, हाफ हाफ ही रखी हूँ और उससे ज़्यादा थोड़ा सा बच गया है तो मैं एक और कटोरी ले ली हूँ ताकि मैं फोर कटोरी नहीं, ये फाइव कटोरी हो गए। और इसे थोड़ा अच्छे से प्लेन कर दूँगी। और अब ले ली हूँ एक कढ़ाई और इस कढ़ाई में रख दे रही हूँ एक गिलास पानी और इसे ढक के करीबन चार से पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पे रख दूँगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पानी ये गर्म हो गया है। आप चाहें तो इडली स्टैंड भी ले सकते हैं या फिर स्टीम स्टेनर ले सकते हैं। इसके ऊपर आप सारे कटोरी को ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं कढ़ाई में डायरेक्ट रख दी हूँ और इसे पकने दूँगी सात से आठ मिनट तक। और जब तक मैं एक ले ली हूँ बाउल और बाउल में तीन से चार बड़ी चम्मच इसमें ऐड की हूँ चावल का आटा और साथ में एक बाउल इसमें ऐड की हूँ मिल्क पाउडर। और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड करेंगे चीनी, जितना आप मीठा खाना पसंद करते हैं आप उस हिसाब से ऐड कीजिए। और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी रख के मैं इस बेटर को तैयार कर लूँगी मिक्स करके, क्योंकि हमें ज़्यादा पतला नहीं चाहिए तो हम एक बार में पानी ऐड नहीं कर सकते क्योंकि ये पतला भी हो सकता है।
तो मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाऊँगी और इसे घोल लूँगी। और यहाँ पे ये घोल ली हूँ, ज़्यादा गाढ़ा नहीं है और ना ही ज़्यादा पतला है। और यहाँ पे सात से आठ मिनट हो गया है और अच्छे से स्वीट्स गाजर का रेडी हो गया है। अब मैं जो मिल्क पाउडर और चावल के आटे का घोल बनाई हूँ, अब मैं इस कटोरी में थोड़ा थोड़ा ऐड कर दूँगी। हमें ज़्यादा नहीं ऐड करना है, कटोरी भरने से थोड़ा कम ही रखना है। और मैं इसी तरीके से सारे में भर दूँगी और एक के लिए और बचा लूँगी क्योंकि मेरा पाँच कटोरा हो गया है। तो मैं इसे साइड में रख दे रही हूँ क्योंकि इस कढ़ाई में भी नहीं आया है फोर से ज़्यादा कटोरा। तो मैं इसे लीड लगा दे रही हूँ कढ़ाई में और इसे थोड़ी देर के लिए और पकने दूँगी, करीबन पाँच मिनट। और यहाँ पे पाँच मिनट कंप्लीट हो गया है और ये स्वीट्स बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं कि ये हाथ में बिल्कुल नहीं चिपक रहा है, ये अच्छे से पक गया है। तो अब मैं इसे निकाल के रख लूँगी साइड में। यकीन मानिए, अगर आप गाजर का स्वीट्स इस तरीके से बनाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। जितना टेस्टी लगता है gajar ka halwa, उससे भी ज़्यादा टेस्टी ये स्वीट्स लगेगा। और ये आसानी से निकल जाता है, इसमें बिल्कुल झंझट नहीं है। ये देखिए, ये निकल गया कटोरे से बाहर, क्योंकि मैं इसमें थोड़ा सा घी लगा दी थी और घी से बिल्कुल नहीं चिपकता है। ये देखिए, मैं आपको निकाल के दिखा दी हूँ। और वापस से मैं कटोरे में ही इसे फिक्स कर दूँगी, क्योंकि मैं इसे थोड़ा सा कट कर ले रही हूँ। आपको इसको जिस शेप में कटिंग करना है आप उस शेप में कट कर सकते हैं, या फिर आपके पास कटर है तो आप उससे कोई शेप दे सकते हैं इसको। लेकिन मैं इसे नाइफ़ की मदद से ऐसी फोर पीसेज में कट कर दे रही हूँ। और आप इसे डेकोरेट करके भी रख सकते हैं जिस तरीके से रखें। और आप इसे स्टोर करके भी फ्रिज में रख सकते हैं, जैसे हम स्वीट्स को रखते हैं आप उस तरीके से इसे भी रख सकते हैं। ये गाजर का स्वीट्स बिल्कुल ख़राब नहीं होगा और ना ही टेस्ट में कोई फ़र्क पड़ेगा। तो आप इसको जितना दिन स्टोर करना चाहें आप कर सकते हैं। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। Okay, bye bye, take care.